नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर भाजपा नेता और पूर्व मुखिया nilesh mukhiya से जुड़ी हुई सामने आ रही है, जहां nilesh mukhiya की मौत हो चुकी है। आपको बताते चले कि बीते 31 जुलाई को patna में दिन दहाड़े बीच सड़क पर nilesh mukhiya को गोलियों से भून दिया गया था, जिसके बाद उनकी हालत बेहद गंभीर बताई गई थी। पहले patna के एक बड़े निजी अस्पताल में उनका इलाज चला, जिसके बाद patna के डॉक्टरों ने उन्हें दिल्ली एम्स रेफर कर दिया। 23 दिनों तक जिंदगी से जंग लड़ने के बाद आज nilesh mukhiya ने दिल्ली एम्स में अपनी आखिरी सांसें ली है। इसी कड़ी में आपको बताते चले कि nilesh mukhiya की पत्नी सुचिता सिंह इस वक्त वर्तमान में पार्षद है। साथ ही साथ nilesh mukhiya भाजपा से जुड़े हुए हैं और पूर्व में मुखिया भी रह चुके हैं। patna के दीघा थाना क्षेत्र इलाके में 31 जुलाई को दिन दहाड़े कुछ बेखौफ अपराधियों ने nilesh mukhiya को गोलियों से भून दिया था, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था। 31 जुलाई को इस बड़ी घटना को अंजाम देने के बाद बेखौफ अपराधी मौके से फरार हो गए थे। वर्तमान में nilesh mukhiya की पत्नी सुचित्रा सिंह वार्ड संख्या 22 बी की पार्षद है। साथ ही nilesh mukhiya भी भाजपा से जुड़े हुए हैं। घटना 31 जुलाई की सुबह उस वक्त हुई जब nilesh mukhiya kurji मोड़ से साई मंदिर जाने वाले रोड में स्थित अपने कार्यालय के अंदर जाने के लिए कार को टर्न कर रहे थे। टर्निंग के पास ही दो बाइक सवार अचानक से वहां पहुंचे, जहां चार अपराधियों ने उन्हें घेर कर ताबड़तोड़ उन पर फायरिंग कर दी। इस घटना में nilesh mukhiya को 5 गोलियां लगी थी। आनन फानन में कार सवार दो अन्य लोगों ने उन्हें सबसे पहले kurji अस्पताल पहुंचाया, जहां से उन्हें रूबन अस्पताल में एडमिट करा दिया गया था। बाद में उन्हें दिल्ली ले जाया गया था, जहां उनकी उपचार के दौरान मौत हो चुकी है। बताते चले कि जिन अपराधियों ने इस बड़ी घटना को बीते 31 जुलाई को अंजाम दिया था, उनकी गिरफ्तारी भी हो चुकी थी। patna police के द्वारा ऑपरेशन चलाया गया था, जिस ऑपरेशन के तहत nilesh mukhiya पर गोलियां चलाने वाले अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया गया था। 23 दिनों तक लगातार nilesh mukhiya अस्पताल में भर्ती थे, उनका इलाज चल रहा था। डॉक्टरों ने काफी कोशिश की, लेकिन आखिरकार 23 दिनों के बाद आज nilesh mukhiya ने दिल्ली एम्स में अपनी आखिरी सांसें ली है। भाजपा से जुड़े हुए बताए जाते हैं nilesh mukhiya, जो कि एक बिजनेसमैन भी है, पूर्व में मुखिया रह चुके हैं। साथ ही साथ कई तरह की खबरों के द्वारा वो हमेशा चर्चा का विषय बने रहते थे। उनकी पत्नी सुचित्रा सिंह वर्तमान में वार्ड संख्या 22 बी से पार्षद है। patna के जाने माने चेहरे थे और आज दिल्ली एम्स में उनकी मौत हो चुकी है, जिसके बाद पूरे परिवार में कोहराम मच चुका है। फिलहाल के लिए इस बड़ी अपडेट में इतना ही है। कई खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।